नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका UPSC अनस्टॉपेबल में। आप हैं मेरे साथ, मेरा नाम है सुमित। और दोस्तों, एक बात कही जाती है कि इस धरती पर इंसान की ज़रूरत के लिए सब कुछ है, लेकिन इंसान के लालच के लिए सब कुछ नहीं है। और ये बात हमें देखने को साफ साफ मिलती है, क्योंकि जब सरफेस, धरती के सरफेस पर सारे मिनरल्स को एक्सप्लोर कर लिया गया है और अब ज़रूरत और ज़्यादा बढ़ रही है, तो इंसान कभी स्पेस के अंदर mining करने की बात करता है, तो कभी समुद्र के नीचे ओशन में जाके mining करने की बात करता है। और इसी, इस पूरे सिलसिले में यहाँ पर देखते हैं कि भाई ocean mining की बात हो रही है, deep sea mining की बात हो रही है। तो जो आर्टिकल है ये डिस्कस करता है यहाँ पर कि deep sea mining आखिर क्या है और deep sea mining के एनवायरनमेंट पर, पर्यावरण पर क्या असर हो सकते हैं। इस पूरे आर्टिकल में, इस पूरी न्यूज़ में, वीडियो में यहाँ पर डिस्कस करेंगे। और अगर एग्जाम पर्सपेक्टिव से बात करें तो हमारा इंडिया का एक एम्बिशियस प्रोजेक्ट जुड़ा हुआ है ओशन एक्सप्लोरेशन को लेकर, जो कि है डीप ओशन मिशन। वो भारत, ये भारत का एक एम्बिशियस प्रोजेक्ट है। और इस तरह के जो प्रोजेक्ट होते हैं, जैसे नेशनल प्रोग्राम्स हो गए, नेशनल पॉलिसीज हो गई, एम्बिशियस प्रोजेक्ट पॉलिसीज जो होती हैं, पेपर में उस पर डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। मेंस की अगर बात करें 2017 की, तो यहां पर अगर आप देखेंगे तो चंद्रयान और मार्स ऑर्बिटर मिशन के ऊपर क्वेश्चन पूछा गया है डायरेक्टली। तो इंडिया के डीप ओशन मिशन पे भी क्वेश्चन कभी पूछ सकता है, ठीक है। उसी तरह से यहां पर एक टर्म बेस्ड क्वेश्चन 2015 के प्रीलिम्स में पूछा गया है कि गोल्डी लॉक जोन आखिर क्या होता है। और इस वीडियो में आप जानेंगे, एक इंपॉर्टेंट टर्म आपको सुनने को मिलेगी, जानने को मिलेगी, वो भी टर्म पेपर में कभी भी पूछी जा सकती है। जिस तरह से गोल्डीलॉक जोन मतलब एक हैबिटेबल जोन होता है जहां पर एक प्लैनेट के ऊपर लाइफ पनप सकती, सकती है, यानी कि स्टार से ना ज्यादा दूर है ना ज्यादा पास है, एक, एक ऑप्टिमम डिस्टेंस पर है जहां पर लाइफ पनप सकती है। उसी तरह से यहां पर एक और टर्म हमें सीखने को मिलेगी। तो टर्म बेस्ड क्वेश्चंस को देखें तो उसके आधार पर भी इंपॉर्टेंट हो जाती है आज की न्यूज़। साथ में GS पेपर 3 में कवर होगा साइंस एंड टेक्नोलॉजी में, ठीक है। तो यहां पर बात करते हैं आगे कि भाई पॉइंट ऑफ डिस्कशन हमारे क्या रहने वाले हैं। तो ocean mining पर बात करेंगे, ठीक है। डीप ओशन मिशन इंडिया का प्रोजेक्ट वो जानेंगे। तो यहां पर देखते हैं कि भाई deep sea mining क्या होती है ये जानेंगे, साथ ही में एनवायरमेंट, पर्यावरण पर इसके क्या असर होते हैं ये जानेंगे, साथ में ये भी जानेंगे कितने तरीकों से deep sea mining की जाती है। उसके अलावा यहां पर इंपॉर्टेंट कोई टर्म्स जो हैं रिलेटेड इस मिशन से उनको जानेंगे। उसके अलावा यहां पर हम देखेंगे कि इंडिया ने इस पूरे प्रोजेक्ट में इस तरह के जो एक्सप्लोरेशन है इसमें इंडिया ने क्या कदम उठाए हैं, भारत यहां पर कहां पर स्टैंड करता है। तो आगे बढ़ने से पहले यहां पर एक क्वेश्चन का जवाब आप देंगे, इसका मैं जवाब आपको वीडियो के एंड में दूंगा। कहता है कि which of the following ministries in India is responsible for the deep ocean mission. Bharat के अंदर डीप ओशन मिशन जो चलाया जा रहा है ये कौन सी मिनिस्ट्री के अंडर आता है, ठीक है। तो यहां पर आप ऑप्शन देखकर अटेम्प्ट कर सकते हैं, वीडियो के एंड में आपको इसका जवाब दे दिया जाएगा।
कहता है कि deep sea mining आखिर क्या होती है। अगर IUCN की हम डेफिनेशन को देखें तो कहता है कि जब मिनरल्स को एक्सट्रैक्ट किया जाता है, मिनरल्स का खनन किया जाता है 200 मीटर के नीचे जाकर, 200 मीटर से नीचे जाते ही अगर आप मिनरल्स को एक्सप्लोर करते हैं ओशन के अंदर तो उसे deep sea mining कहते हैं। हालांकि इससे भी ज़्यादा गहराई में जाकर ये mining की जाती है। उसके अलावा यहाँ पर समस्या ये है कि भाई धरती के ऊपर, सरफेस के ऊपर जो रिजर्व्स हैं मिनरल्स के, वो डिप्लीट होते जा रहे हैं। आप देखिए कोबाल्ट जो है भारत पूरा इंपोर्ट करता है, निकल भारत इंपोर्ट करता है, सफिशिएंट नहीं है भारत के अंदर। उसी तरह से पूरी दुनिया के अंदर बाकी जो क्रिटिकल और रेयर अर्थ मिनरल्स हैं उसके लिए आप देखेंगे ज़्यादातर कंट्रीज इंपोर्ट डिपेंडेंट है। तो धरती के ऊपर जो रिजर्व्स हैं ये खत्म होते जा रहे हैं। अब यहाँ पर ज़रूरत है कि भाई ओशन की तरफ बढ़े। अब ये पूरा मामला न्यूज़ में आखिर क्यों है? तो दरअसल एक इंपॉर्टेंट बॉडी आपको देखने को मिलेगी, International Seabed Authority. ये International Seabed Authority क्या है ये भी जानेंगे। दरअसल ये एक बॉडी है जो कि डीप ओशन मिशन के लिए कंट्रीज को कॉन्ट्रैक्ट्स असाइन करती है। तो इसने क्या करा है, यहां पर चर्चा शुरू करी है। डीप माइनिंग रूल इसको लेकर आने थे 2021 तक, जो कि अब एक्सपायर होने वाले हैं, जो कि यहां पर finalise करने थे, लेकिन अब यहां पर ये जो रूल्स हैं ये एंड हो चुके हैं। ठीक है, इसकी डेडलाइन आ चुकी है कि भाई रूल्स जो 2021 तक finalise करने थे इनकी डेडलाइन आ चुकी है। और अब चर्चा शुरू हो चुकी है Jamaica के अंदर कि आगे इस industry को, डीप ओशन मिशन mining, जो ओशन के अंदर mining होती है, इस industry को कैसे आगे बढ़ाया जाए, इस पर यह चर्चा होने वाली है। अब यहां पर देखते हैं कि भाई कितने तरीकों से ocean mining की जाती है, deep sea mining कितने तरीकों से की जाती है। अगर यहां पर बात करें, सबसे पहला जो तरीका है वो ये कि ओशन के अंदर एबिसल जो प्लेन होता है, प्लेन एरिया मतलब जो बड़ा प्लेन एरिया ओशन के अंदर होता है, वहां पर जाके आप पॉलीमेटेलिक नोड्यूल्स, पॉलीमेटेलिक नोड्यूल्स को एक्सट्रैक्ट करें। पॉलीमेटेलिक नोड्यूल्स क्या होते हैं अभी देखेंगे पिक्चर में। पॉलीमेटेलिक नोड्यूल से आपको निकल और कोबाल्ट बड़ी भारी मात्रा में मिलता है, ठीक है, निकल कोबाल्ट आपको मिलता है, लेकिन बाकी आपको मैं इसमें मिनरल्स, बाकी और मिनरल्स भी आपको देखने को मिलते हैं, जैसे मॉलिब्डेनम, लिथियम, ये सब भी आपको मिलता है। यानी कि एक क्रिटिकल मिनरल्स का एक बहुत अच्छा रिसोर्स हमारे पास ओशन के अंदर है। आप देख सकते हैं कि ये आलू की तरह जो आपको देखने को मिल रहे हैं कि आलू जैसे राउंड राउंड शेप में, दरअसल ये है पॉलीमेटेलिक नोड्यूल्स। ये एक तरह से ओशन के बेस पे, ओशन के सरफेस के ऊपर पत्थर जो होते हैं आलू की तरह गोल गोल, ये है पॉलीमेटेलिक नोड्यूल्स और इनके अंदर निकल, कोबाल्ट, मैंगनीज, आपको ये सारी चीजें मिलती हैं। एबिसल प्लेन क्या होता है आप देख सकते हैं यहाँ पर किसी भी तट के पास का जो एरिया है उसको बोलते हैं, ये कोस्ट है, ठीक है। उसके बाद जाते हैं तो यहाँ पर आपको कॉन्टिनेंटल शेल्फ और कॉन्टिनेंटल राइज देखने को मिलेगा, ठीक है। जो राइज मतलब कॉन्टिनेंटल से उस तरफ, कॉन्टिनेंटल ऊपर की तरफ उठ रहा है, ये कॉन्टिनेंटल शेल्फ है। और जब यहां पर जाते हैं जो मैदानी का इलाका आ जाता है, मैदानी सा इलाका आ जाता है समुद्र के नीचे, सपाट एरिया जो आ जाता है समुद्र के नीचे, ये गहराई में होता है काफी, इसको कहते हैं एबिसल प्लेन। और यहां पर ये पॉलीमेटेलिक नोड्यूल्स इस तरह से पड़े होते हैं जिनको आप उठाकर अगर लाएं तो एक्सप्लोर कर सकते हैं और मिनरल्स निकाल सकते हैं। दूसरा तरीका है कि आप क्या करें, जो अंडर वाटर माउंटेन्स होते हैं वहां से जाके आप कोबाल्ट को एक्सट्रैक्ट करें, ठीक है। तो अंडर वाटर माउंटेन्स होते हैं, वहां से कोबाल्ट को एक्सट्रैक्ट करेंगे, ठीक है। इनको को बोल, इनको बोलते हैं सी माउंट्स, ठीक है, इनको बोलते हैं सी माउंट्स। तो सी माउंट्स यानी कि अंडर वाटर जो माउंटेन्स होते हैं। अब ये क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि भाई जो अंडर वाटर माउंटेन्स होते हैं ये वोल्केनिक ओरिजिन होता है इनका, यानी कि वोल्केनिक एक्टिविटी से ये ओरिजिनेट होते हैं। और वोल्केनिक एक्टिविटी में आपको पता है धरती के नीचे से लावा निकलता है और उसमें कई प्रकार के मिनरल्स होते हैं। तो आप देख सकते हैं इस तरह से बनता है, ठीक है। सी माउंट ये है जो पूरी तरह से पानी के अंदर है, बाहर आ जाता है तो उसको वोल्केनिक आइलैंड कहते हैं। और यहाँ पर गुयॉट, जो इसका सरफेस जब टॉप सरफेस जो है इरोड हो जाता है तो उसको गुयॉट कहते हैं। तो यहां पर देखिए सी माउंट से आप कोबाल्ट निकाल सकते हैं, साथ ही में यहां पर पॉलीमेटालिक सल्फाइड को एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं हाइड्रोथर्मल वेंट्स से। हाइड्रोथर्मल वेंट्स क्या होते हैं? आपने देखा होगा ओशन के अंदर कई बार इस तरह से धुआं सा निकलता रहता है, रेत के साथ उड़ते रहता है। ये क्या है? ये हीट जो है धरती की, ये पानी में से निकल रही है और पानी यहाँ पर तुरंत भाप बन जा बन जा रहा है। साथ में कई सारे मिनरल्स और इसके साथ मिट्टी भी यहाँ पर उड़ रही है। तो ये है हाइड्रोथर्मल वेंट्स, यानी कि हीट ओशन के अंदर लगातार धरती के सरफेस से निकलती रहती है। इन तीन तरह की जगहों से, ठीक है, एक प्लेन से, एक सी माउंटेन से, उसके अलावा आप यहां से हाइड्रोथर्मल वेंट से इस तरह के मिनरल्स को निकाल सकते हैं, जिसमें पॉलीमेटेलिक नोड्यूल्स जो कि आलू जैसा दिखता है वो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि उसमें से हमें निकल कोबाल्ट भारी मात्रा में मिलता है। उसके अलावा अगर बात करें कि भाई अगर समुद्र में एक्सप्लोरेशन करेंगे, mining करेंगे, तो इस तरह से तो देशों में लड़ाई हो जाएगी कि भाई किस एरिया पर किसका अधिकार है, क्योंकि अपने देश के आसपास की बॉर्डर पर तो ठीक है आप निकाल सकते हैं, लेकिन अगर आप दूर जाएंगे अपने देश से तो वहां पर किसका अधिकार होगा। इन सारी चीजों को क्लियर कट करने के लिए कि ओशन के अंदर बाउंड्रीज डिसाइड करने के लिए 1982 के अंदर एक ट्रिटी साइन हुई थी जिसको कहते हैं United Nation Convention on Law of Seas, यानी कि यूएन क्लॉज। ये एक ट्रिटी है 1982 की, जिसने क्या करा, पूरे दुनिया का जो ओशन है उसको डिवाइड करा, कैटेगराइज करा और एक कैटेगरी सामने आई जिसको कहते हैं हाई सीज। ये जो हाई सीज कैटेगरी है ये बात करती है कि इंटरनेशनल वाटर्स, ये जो एक ऐसा एरिया है हाई सीज का, यहां पर किसी भी कंट्री का अधिकार नहीं होता है, ये कॉमन एरिया है, यानी कि किसी भी कंट्री का यहां पर अधिकार नहीं होगा। अगर यूएन क्लॉज के हिसाब से समुद्र के कैटेगराइजेशन की बात करें तो किसी देश की टेरिटरी के साथ बारह किलो बारह नॉटिकल माइल्स तक अगर समुद्र है, देश के बारह नॉटिकल माइल्स तक, वो उसका टेरिटोरियल वाटर है, यानी कि उस वाटर पर उस देश का अधिकार है, चाहे वो किसी को वहां एंट्री दे ना दे, वहां के रिसोर्सेज को एक्सप्लॉइट करे, यूज करे या ना करे, उस देश की मर्जी। उसके बाद यहां पर आता है एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन, जो कि 200 नॉटिकल माइल्स तक चलता है, ठीक है, जो कि 200 nautical miles. Exclusive economic zone में बाकी देशों के जहाजों को आप रोक नहीं सकते हैं, लेकिन उस एरिया में एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन में जो आप मिनरल्स हैं उस पर उस देश का अधिकार होता है जो कि जो एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन किसी देश के बॉर्डर के साथ लगता है, ठीक है। तो आपकी जैसे भारत है तो भारत के 200 नॉटिकल माइल्स तक एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन भारत का होगा, उसमें से मिनरल्स भारत निकाल सकता है, ठीक है, और कोई भी देश ऐसा भी कर सकता है। उसके बाद का जो एरिया है 200 नॉटिकल माइल्स का, उसके बाद नोटो 200 नॉटिकल माइल्स के बाद का जो एरिया है वहां पर किसी भी देश का अधिकार नहीं होता, कोई सॉवरेनिटी नहीं होती। ये इंटरनेशनल वाटर हाई सीज यहां पर देखने को मिलेगा। अब भाई हाई सीज के अंदर भी आप एक्सप्लोरेशन करेंगे, टेरिटोरियल वाटर में तो देश कर लेगा, किसी की परमिशन की जरूरत नहीं, एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन में भी कर लेगा, किसी की परमिशन की जरूरत नहीं। लेकिन जब हाई सीज में जब आप जाएंगे इंटरनेशनल वाटर्स में, तब एक्सप्लोरेशन करेंगे तो क्या नियम, क्या नीति कानून आपको पाल, पालन करने होंगे वो देखते हैं। तो यहां पर एक International Seabed Authority बनाई गई, ठीक है, United Nation Convention Law of Seas, UN clause के अंडर इस बॉडी को बनाया गया। उन्नीस सौ चौरानवे में यह बॉडी एस्टेब्लिश की जाती है। इसका हेडक्वार्टर किंगस्टन Jamaica में है। और ये बॉडी क्या करती है, ये जो इंटरनेशनल वाटर है उसके अंदर मिनरल एक्सप्लोरेशन को मॉनिटर करती है, साथ में एनवायरनमेंट का कंजर्वेशन का काम करती है, ठीक है, इंटरनेशनल वाटर्स के अंदर। और ये ग्रांट करती है जो कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं मिनरल एक्सप्लोरेशन के ओशन वाटर के अंदर, वहां पर ये ग्रांट करती है कॉन्ट्रैक्ट्स को, ठीक है। चलिए, तो ये यानी कि किसी भी कंट्री को अगर मिनरल एक्सप्लोरेशन हाई सीज के करनी अंदर करनी है इंटरनेशनल वाटर्स में, तो उसको कॉन्ट्रैक्ट कहां से मिलेगा, उसको International Seabed Authority से कॉन्ट्रैक्ट लेना होगा। अब अगर बात करें इस अथॉरिटी के हिसाब से, तो पूरी दुनिया में यहां पर आपको मिनरल्स का डिस्ट्रीब्यूशन इस तरह से दिखेगा। और पेपर में याद रखेंगे, इस मैप को याद रखेंगे। पेपर में अगर आपसे पॉलीमेटेलिक नोड्यूल्स के एक्सप्लोरेशन पे, ओशन एक्सप्लोरेशन पे क्वेश्चन जब आता है मेंस में, तो आपको ये मैप बनाना होगा, इस मैप को याद रखेंगे। इस मैप में अगर आप देखें तो आपको ये जो दिख रहे हैं पॉलीमेटेलिक सल्फाइड्स हैं, ये सल्फाइड्स के रिसोर्सेज हैं, ठीक है। उसके अलावा कोबाल्ट के, ये जो ब्राउन कलर के हैं ये कोबाल्ट के रिसोर्सेज हैं। बाकी पॉलीमेटेलिक नोड्यूल्स जिसमें निकल और कोबाल्ट होते हैं, ये उसके रिसोर्सेज सारे रिजर्व्स हैं। अगर यहां पर बात करें इंडियन ओशन की, सबसे पहले इंडियन ओशन को देखेंगे तो इंडियन ओशन में भी आपको यहां पर क्या देखने को मिलेगा, पॉलीमेटेलिक नोड्यूल, जो कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को असाइन किया गया है एक्सप्लोरेशन के लिए, ठीक है। तो यहां पर इंडियन ओशन के अंदर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को असाइन किया गया है एक एरिया जहां से पॉलीमेटेलिक नोड्यूल्स को निकाल सकती है सरकार। उसके अलावा अगर यानी कि अगर कल को पेपर में क्वेश्चन आएगा तो आपको इंडियन ओशन का तो दिखाना ही पड़ेगा कि यहां पर आपको सल्फर, कोबाल्ट और साथ में सल्फर, कोबाल्ट और पॉलीमेटेलिक नोड्यूल्स यानी निकल के आपको रिजर्व्स मिलते हैं। और मेंस में भी पूछ सकता है कि इंडियन ओशन में, प्री में भी पूछ सकता है कि इंडियन ओशन में भाई निकल मिलता है, कोबाल्ट मिलता है, सल्फाइड मिलता है, तीनों मिलते हैं, कोई नहीं मिलता, इस तरह से पूछ सकता है, याद रखेंगे। साथ ही में यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट चीज को देखेंगे, ईस्टर्न पैसिफिक जोन के अंदर यहां पर एक एरिया मिलता है जिसको बोलते हैं Clarion Clipperton zone. Eastern Pacific की साइड में क्लैरियन क्लिपर्टन जोन आपको देखने को मिलता है। आखिर ये क्या है? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट एरिया है। क्यों? क्योंकि भाई ये जो एरिया है धरती पर जितने भी निकल के रिजर्व्स हैं, ठीक है, जितने भी धरती पर निकल के रिजर्व्स हैं और कोबाल्ट के, उन सबसे ही ज्यादा यहां पर इस एरिया के अंदर आपको निकल, कोबाल्ट और मैंगनीज मैंगनीज देखने को मिलता है, ठीक है। तो निकल, कोबाल्ट और मैंगनीज जो है पूरी धरती पर उससे ज्यादा आपको इस क्लैरियन क्लिपर्टन जोन के अंदर देखने को मिलता है, जो कि आपको यहां पर मिलेगा कि भाई तीन पैंतीस सौ से पचपन सौ मीटर्स की डेप्थ में मिलेगा। साथ में ईस्टर्न पैसिफिक में है, इस चीज को याद रखेंगे, पेपर में लोकेशन के आधार पर भी क्वेश्चन बना सकता है। ईस्टर्न पैसिफिक याद रखेंगे, वेस्टर्न, साउथ, नॉर्थ कुछ ऐसे बोल के आपको कंफ्यूज कर सकता है, ठीक है। और ये भाई सभी देशों के ज्यूरिसडिक्शन से बाहर है, यानी कि इंटरनेशनल वाटर्स में है। अब देशों की इसमें लड़ाई ना हो तो जाहिर सी बात है यहाँ पर कुछ नियम कानून का पालन करना होगा। तो यानी कि International Seabed Authority इस चीज़ को मॉनिटर करती है कि डिस्प्यूट्स ना हो और मिनरल एक्सप्लोरेशन सही से हो जाए, ठीक है, शांति तरीके से। और अभी तक यहाँ पर 16 एक्सप्लोरेशन कॉन्ट्रैक्ट्स जो हैं वो असाइन कर चुका है International Seabed Authority, ठीक है। अब यहां पर अगर बात करें कि mining का स्टेटस पूरी दुनिया में क्या है, अब हमने समझ लिया कि किन की mining हो रही है, क्या है mining, ये सब समझ लिया। mining का स्टेटस आखिर पूरी दुनिया में क्या है, ठीक है। तो यहां पर अगर बात करें तो जो इंटरनेशनल वाटर है वो पूरी दुनिया के रिजर्व्स का 50% हिस्सा कंट्रीब्यूट करता है, यानी कि बाकी का 50% या तो कंट्रीज के टेरिटोरियल वाटर में है या फिर उनके एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन में है। हाई सीज के अंदर आपको 50% मिलता है। साथ में अगर यहां पर बात करें, नॉर्वे ने हाल ही में क्या करा है, अपने वाटर्स का जो एरिया है, नॉर्वे का ओशन एरिया है आसपास का, उसने उसको ओपन कर दिया है deep sea mining के लिए। उसके अलावा अगर बात करें फ्रांस की, तो फ्रांस ने deep sea mining बैन कर दी है। और जर्मनी की बात करें तो जर्मनी ने इस एक्सरसाइज को, इस प्रोजेक्ट को रोक दिया है, हॉल्ट पर डाल दिया है। अब ये जो देश है यहां पर इनके डिसीजन अलग-अलग क्यों हैं? क्योंकि यहां पर कुछ चिंताएं हैं, कुछ कंसर्न्स हैं इस deep ocean mining को लेकर। वो चिंताएं आखिर क्या है वो देखते हैं। दरअसल 1989 के अंदर एक एक्सपेरिमेंट किया गया जहां पे सी फ्लोर यानी कि जो सरफेस है ओशन का, समुद्र का सरफेस, उसके ऊपर उसको कुछ डिस्टर्ब किया गया, यहां पर प्लगिंग की गई, यानी कि जैसे mining करते हैं उसको खोदा गया और फिर बाद में ये चेक किया गया कि भाई क्या ये जो खुदाई की गई सरफेस पर, इससे असर क्या पड़ा इकोलॉजी पर और ओशन के एनवायरनमेंट के ऊपर। तो 26 साल बाद 2015 में फिर इसको स्टडी किया गया उस एनवायरनमेंट को, और यहां पर पाया गया कि जो नुकसान सी बेड को हुआ था, इकोलॉजी को हुआ था, 26 साल बाद भी उसकी रिकवरी नहीं हो पाई है। तो 26 साल बाद भी रिकवरी नहीं हो पाई है, इसका मतलब भाई जिस एरिया को हम अभी तक हमने एक्सप्लोर नहीं किया है वहां पर कुछ ऐसे अनदेखे कारण सामने आ सकते हैं। भाई जाहिर सी बात है वहां का जो फ्लोरा और फौना है उसको तो डिस्टर्ब करेगा ही, साथ में जब आप ओशन में mining करेंगे तो जो मिट्टी उड़ेगी उससे पानी कैसा होगा, टर्बिड हो जाएगा। टर्बिड यानी कि छोटे छोटे मिट्टी के कण पानी के अंदर इस तरह से फैल जाएंगे कि सूरज की रोशनी को पानी तक जाने में वो दिक्कत पैदा करेंगे और इससे जो वहाँ की मछलियाँ हैं, पेड़ पौधे हैं, उनके फोटोसिंथेसिस को, उनके डिजॉल्व जो ऑक्सीजन है उसमें असर जाहिर सी बात है साफ साफ देखने को मिलेगा। ठीक है, तो यहाँ पर इकोलॉजी इन्वायरमेंट को नुकसान हुआ जो कि अभी तक 26 साल में भरपाई नहीं हो पाई और हमारे पास लिमिटेड नॉलेज है ओशन सरफेस की और अभी काफ़ी कुछ जानना बाकी है। ठीक है, और इरिवर्सिबल डैमेज होता है, ये हम देख चुके हैं इस एक्सपेरिमेंट के थ्रू। अब आप देखें यहाँ पर इस तरह से ocean mining की जाएगी, ऊपर जहाज होगा, नीचे एक मशीन इस तरह से सरफेस को एक्सप्लोर करेगी। अब यहाँ से जो मिट्टी वगैरह उड़ेगी वो आसपास के एरिया को भी टर्बिड कर देगी और उसके अलावा सरफेस के मिनरल्स को तो एक्सट्रैक्ट करेगी ही। ठीक है, चलिए अब यहां पर अगर बात करें इंडिया का इस पे क्या स्टेटस है। इंडिया जो है एक पुराना खिलाड़ी है deep ocean mission, deep ocean mining की जहां तक बात है, समुद्र के अंदर mining की जहां तक बात है, इंडिया जो है पाइनियर इन्वेस्टर का स्टेटस ले चुका था 1980s में ही। आज से 40 साल पहले से इंडिया जो है इस फील्ड के अंदर एक्टिव है और ये इंडिया जो स्टेटस लिया है ये यूएन क्लॉज के तहत इंडिया ने लिया था और यूएन क्लॉज के द्वारा इंडिया को यहां पर लगभग डेढ़ लाख स्क्वायर किलोमीटर का एरिया असाइन कर दिया गया था सी mining के लिए इंडियन ओशन के अंदर। आपने देखा कि एक एरिया इंडियन ओशन का दिया हुआ है भारत सरकार को एक्सप्लोरेशन के लिए, उसी तरह से डेढ़ लाख किलोमीटर का यहाँ पर दे दिया गया था। बाद में जब International Seabed Authority बना उन्नीस सौ चौरानवे में, तो थोड़ा ऑर्गेनाइज तरीके से चीजें चली, तो यहाँ पर बाद में इंडिया के पास अभी फिलहाल पिचहत्तर किलोमीटर पिचहत्तर हजार स्क्वायर किलोमीटर का एरिया इंडिया के पास सेंट्रल इंडियो इंडियन ओशन बेसिन में बेसिन में है। यानी कि इंडियन ओशन में भारत के पास इस समय एक्सप्लोरेशन mining करने के लिए पिचहत्तर हजार स्क्वायर किलोमीटर का एरिया है, जो कि ISA ने, International Seabed Authority ने अथॉरिटी ने इंडिया को दिया है। अब इस पूरे रेफरेंस में इंडिया ने क्या इनिशिएटिव्स लिए हैं, तो ये जुड़ा है इंडिया के ग्रीन इकोनॉमी, ब्लू इकोनॉमी से। ठीक है, इंडिया की ब्लू इकोनॉमी से जुड़ा हुआ है ये सारा मुद्दा, यानी कि समुद्र से जुड़े हुई जो इकोनॉमिक एक्टिविटीज हैं उससे जुड़े हुए यहाँ पर इनिशिएटिव सरकार ने लिए हैं। एक ओ स्मार्ट प्रोजेक्ट यहाँ पर है, ओ स्मार्ट स्कीम है, जिसके अंदर आप डीप ओशन मिशन को भी कवर होता हुआ देखेंगे। ठीक है, डीप ओशन मिशन को भी, ठीक है, यानी कि deep sea mining को भी, deep sea mining को भी आप कवर होता हुआ यहां पर देखेंगे। तो deep sea mining एक इंपॉर्टेंट पार्ट है किसका, ओ स्मार्ट का। इसके अलावा इसके अंदर आपको कोस्टल एरिया पर भी अर्ली वार्निंग सिस्टम डेवलप करना, ये सारी चीजें देखने को मिलेंगी। तो इंडिया के पूरा जो ओशन वाला एरिया है उसको कवर करती है ये स्कीम ओ स्मार्ट स्कीम, जिसके अंदर डीप ओशन मिशन भी, deep sea mining भी उसका एक पार्ट है।
उसके अलावा भारत सरकार चला रही है deep ocean mission. Deep ocean mission में यहां पर एक्सक्लूसिवली किस लिए है, ये मिनरल को एक्सप्लोर करने के लिए है डीप ओशन में जाकर। और इसके अंदर एक इंपॉर्टेंट इसका पार्ट है समुद्रयान। समुद्रयान इंपॉर्टेंट पार्ट है डीप ओशन मिशन का, जिसके अंदर अभी हाल ही में एक व्हीकल बनाया गया है जो कि समुद्र के अंदर अंदर जाएगा और जिसका नाम है मत्स्य 6000। मत्स्य 6000 6000 मीटर की गहराई में जाएगा, यानी कि 6 किलोमीटर डेप्थ में जाएगा और यहां पर सरफेस को, ओशन को एक्सप्लोर करेगा, ठीक है। और ये बनाया गया है किसके द्वारा, national institute of ocean technology के द्वारा। और इसकी कैपेसिटी जो है नॉर्मल कंडीशन में 12 घंटे तक ये सर्वाइव कर सकता है और इमरजेंसी कंडीशन में छियानवे घंटे तक सर्वाइव कर सकता है, ठीक है। और टोटल ये पार्ट है किसका, डीप ओशन मिशन, जो कि 6000 करोड़ का प्रोजेक्ट है, इंडिया का एक एम्बिशियस प्रोजेक्ट है और बहुत ही कम देश हैं जिनके पास इस तरह की टेक्नोलॉजी है, तो भारत के लिए बहुत ज़रूरी चीज़ है। तो जैसा कि आप जानते हैं दोस्तों, मेरे साथ आप स्पेशल क्लास में वर्ल्ड हिस्ट्री पढ़ सकते हैं, ठीक है। और साथ ही में प्लस कोर्स में आप मेरे साथ नाइन्थ से ट्वेल्थ तक की हिस्ट्री एनसीईआरटी कवर कर सकते हैं, ठीक है। और साथ ही में कोई सा भी कोर्स अगर अनअकैडमी से खरीदना हो तो आप इस कोड का इस्तेमाल कर सकते हैं SMKLIVE, ठीक है। और यहां पर अगर बात करें 50% आप डिस्काउंट ले सकते हैं अगर आप कोड लगाएंगे SMKLIVE। साथ ही में प्री मेंस और इंटरव्यू तीनों ही स्टेजेस की तैयारी आपको कराई जाती है। और आरंभ बैच चालू हो चुका है 2024 के लिए, फाउंडेशनल बैच है, प्रतिज्ञा बैच हिंदी मीडियम के लिए 2024 का फाउंडेशन बैच है। और सभी प्रकार के ऑप्शनल्स आपको यहां पर देखने को मिलते हैं, इनको आप चेक कर सकते हैं। कोड याद रखेंगे SMKLIVE, ठीक है। और यहां पर आप देख सकते हैं UPSC सुपर कॉम्बैट टेस्ट जो चल रहा है, इसको भी देख सकते हैं। 23 जुलाई को 11 बजे ये होना है। साथ ही में आपको देखने को मिलेगा फाउंडेशन बैच है और ऑफलाइन सेंटर्स पे भी आप जाके तैयारी कर सकते हैं, ठीक है। अब यहां पर क्वेश्चन जो था कि भाई डीप ओशन मिशन कौन सी मिनिस्ट्री के द्वारा चलाया जा रहा है, तो इसका सही जवाब है मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस, ठीक है। जो national institute of ocean technology जिसने मत्स्य 6000 बनाया है वो आता है मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस के अंदर। इसके अलावा ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, आप देख सकते हैं 2016 का ये क्वेश्चन है, इसको अटेम्प्ट करेंगे, ठीक है। और ये भारत के एक इंपॉर्टेंट मिशन से जुड़ा हुआ है, मंगलयान से, इसको अटेम्प्ट करेंगे। और अगर कोई भी डाउट हो तो मुझे भेज सकते हैं और वीडियो को लाइक करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, इंस्टाग्राम पर मुझे अपना डाउट भेज सकते हैं आप, मैं आपको यहाँ पर रिप्लाई ज़रूर करूँगा। तब तक पढ़ते रहेंगे, अपना ख्याल रखेंगे। जय हिंद दोस्तों।